जय श्री राधे कृष्णा। एक बार श्री कृष्ण और अन्य गोपियां नदी के किनारे बैठी हुई थी। तभी lalita sakhi ने कहा, हे श्री कृष्ण, हमेशा क्यों आप लड़की का वेश बदल के आते हैं? चाहे वह गोपा देवी का रूप हो या श्यामा का रूप, हम पहचान नहीं पाते। यदि आप लड़के की तरह ही आते तो हम पहचान लेते। तभी श्री कृष्ण कहते हैं कि सखी, तुम मुझे नहीं पहचान पाओगी। lalita sakhi ने कहा, नहीं, हम पहचान सकते हैं। मैं आपको चुनौती दे रही हूँ, आज आप वेश बदलकर दोपहर को देवी राधा के कक्ष में आके दिखाइए, तब मैं मानूंगी। श्री कृष्ण ने चुनौती को स्वीकार कर लिया। सभी गोपियां सीधे देवी राधा के घर गईं और देवी राधा को चुनौती के बारे में बताया। उसके बाद गोपियां देवी राधा के घर के कोने कोने में पहरा देने लगी। तभी श्री कृष्ण वहां ज्योतिष के रूप में आए। गोपियों ने ज्योतिष को आंगन में ही रोक लिया और पूछा कि कौन है आप? तभी श्री कृष्ण ने गोपियों को बताया कि मैं ज्योतिष बताने वाला हूँ, मुझे देवी राधा से मिलना है। तो वहां खड़ी एक गोपी ने श्री कृष्ण से पूछा कि अच्छा, तो आप ज्योतिष बताने वाले हैं, तो मेरे बारे में कुछ बताइए। तब श्री कृष्ण ने उस गोपी के जीवन के बारे में सब कुछ बताया, उसके माता पिता के बारे में बताया, उसके पति के बारे में बताया और उसके भविष्य के बारे में भी बताया। सभी गोपियां आश्चर्यचकित हो गईं। तभी lalita sakhi वहां आई। तब गोपियों ने lalita sakhi को सब कुछ बताया। lalita sakhi ने ज्योतिष को डोंगी बुलाया और वहां से चले जाने के लिए कहा। तब श्री कृष्ण lalita sakhi के बारे में बताने लगे। श्री कृष्ण ने यह भी कहा कि तुमने आज किसी को चुनौती दी है और तुम्हें डर है कि तुम चुनौती हार ना जाओ। lalita sakhi ज्योतिष के बताए हुए सच्चाई को सुन हैरान रह गई। तब lalita sakhi ने ज्योतिष से माफी मांगा और ज्योतिष को सम्मान पूर्वक देवी राधा के कक्ष लेकर गई। देवी राधा ने श्री कृष्ण को देखा और हंसने लगी। lalita sakhi ने देवी राधा से हंसने का कारण पूछा। तभी श्री कृष्ण ने अपनी मधुर आवाज से कहा, सखी ललिता, दोपहर हो गई है। lalita sakhi और गोपियां श्री कृष्ण को देख हैरान रह गई। इस प्रकार श्री कृष्ण lalita sakhi के दिए हुए चुनौती को जीते थे। तो ये आज की वीडियो है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और UNIROUNDER को सब्सक्राइब कीजिए।